आज मैं आपके लिए कर्टन वाइन की वीडियो लेकर आया हूं डिफरेंट लोकेशन्स पर जाकर शूट की है बहुत ही मेनत से बनाई गई है वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा चैनल पर नियों हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा यह हमारे प्रोमोशन के लिए बहुत ही ज़ूरी है यह प्लाइट हमारे घर की वाल पर लगा हूँ है इस प्लाइट के करेक्टरिस्टिक की वज़ज़ से इसके तक्रीबन नाम गर्टन जैसे है यानि की से पड़दा वाइन बीका जाता है प्राइवैसी वाइन भीका जाता है फ्रेंड्स यह आप देख रहे हैं कि यहां पर मैं एक गोल जो है राड यहां लगा कर और यहां पर एक दर्वाजा बनाना चाहरा हूँ इसलिए मैंने इस वाइन को इस लोकेशन पर लगाया है फ्रेंट्स इसका इंगलिश नेम जो है वर नोनिया क्रीपर है और इसे आम तोर परदा वाइन का जाता है यहां पर पाकिस्तान में इसे बंबे क्रीपर के नाम से भी याद किया जाता है और फ्रेंट्स इसे सेरा बेल भी का जाता है क्योंकि फ्रेंट्स जब हम इसे एक स्पोर्ट देती हैं टॉप पर तो जब इसे आप स्पोर्ट प्रोवाइड करते हैं तो यह कि यह अब यह प्लांट एक वाल पर लगा हुआ है और यह अब कह सकते हैं कि हैंगिंग वाल है इसकी और यह नीचे इसकी टैनिया इस तरह से लटक कर आती है बहुत इजी टू ग्रो प्लांट है इसकी जो प्रानी जो स्टेम्स होती है वो वुडी हो जाती है और न्यू स्ट से ग्रोग करेगी एवर ग्रीन प्लांट है सारा साल सरसब्स रहता है इसके पते नहीं जड़ते और आप बहुत ही वर्स टायल है डिफरेंट तरह से इसकी शेप और लुक्स को आप चेंज कर सकते हैं अपनी मर्जी से अगर कोई आपकी ऐसी दिवार है आप चाहते हैं कि को एक कौटिज दिखाते हैं फ्रेंट यह आप देख रहे हैं कि यह एक फार माउस में उन्होंने यह खुबसूरती के लिए एक कौटिज बनाई है और इस तरह से इसका यह सामने फ्रेंट में डोर रखा है और इस डोर को यहां से जो टैनियां काट दी हैं और बाकी है आप यह देख रहे हैं कि यह सेरे की तरह यह पड़दे की तरह यह इसकी टैनियां लटकी हुई है इसलिए इसका नाम प्राइवेसी वाइन भी रखा जाता है चोंके आपके लिए एक प्राइवेसी वाल का भी काम करती है यानि कि आप पड़दे के लिए यह प्राइव तो सूरज की रोशनी को कवर करेगी, अंदर च्छाओं और ठंडक आएगी, तो आप इस तरह से इस बेल को ग्रो करें, अगर आप इसे जो है वाल के साथ अटेच करते हैं, जैसे कि मैं आप पिक में आपको शो कर रहा हूं, कि राशिद भाई की कालूनी में एक सोसाइटी मे इस तरह से यह देखें के वाल को इसने पूरा कवर कर लिया है, अगर आप किसी पॉल पर लटकाएं, तो यह पॉल को भी कवर करेगी, और डिफरंड उसकी शेप्स दे सकती है, तो इस कौटिज को भी इसने चौरों तरफ से कवर कर लिया है, और पूरा एक कमरा इसने बना तो अगर आप इस पर चाहती हैं कि फ्लावर्स आएं तो इसके साथ भी एक आपको जो नजर आ रहे हैं बुगन बेलिया के फ्लावर्स है वो एक छोटी सी बेल इसके साथ अटेच है यह इसके अंदर का व्यू देख रही हैं इस तरह से उपर से छट भी बन गई है इसे पाइप लगाए गए हैं और यह देख रही हैं कि यहां पे यह मदर प्लांट और यह देखें कितना ज्यादा ग्रो कर गिया है कितनी ज्यादा इसकी फास्ट ग्रोथ हुई है इन पाइप्स के सारे से यह हैंक कर रही है तो आप भी इस तरह की खुबसूरत कोटीज अपने इस पेल ने बहुत खुबसूरती से पेट रखा है तो फ्रेंड्स यह लुक एक हैज की है इस हैज के दोनों साइडों पे पड़दा बेल लगाई गई है और यह उपर से इन पिलर्स से हैंक ही हुई है और इन पिलर्स के जरीए से यह हैंक करती हुई नीचे साइडों से भ है इस बेल से कवर्ड है तो यह आप साइड से इसकी लुक देख रहे हैं इस तरह से ग्रो करती है तौप से हैंग होती है और फिर साइडों पे अपनी स्टेम्स को गिरा देती है बहुत इजी टू ग्रिंग प्लांट है फुल संलाइट की जरूरत होती है मुनासिब वाटरिं ना भी करें तब भी ग्रो करती है यहां पर यह प्लांट लगा हुआ है हर तरह की सॉयल में असानी से लग जाती है तो फ्रेंट्स अगर आप च्छक पे गमलों में लगाते हैं तो वहांसे भी जो है अपने टेरस से भी नीचे हैंग कर सकते हैं लेकिन आपको वैल साइज पोर्ट प्रोवाइड करना होगा 33 डिग्री संटी ग्रेड में बहुत असानी से ग्रोव करता है फ्लावर इसमें फैब और मार्च के महीने में आती है ज्यादा नुमाया नहीं होते ज्यादा तर ये अपने पत्तों की खुबसूरती और टैनियों के लटके होने की वज़े से ग्रोव होता है फ्रेंट ये मेरा दूसरा प्लांट है इसे मैंने इस मकसद के लिए ग्रोव किया है ताके ये एक छोटा सा रूम बनाए यानि कि एक ऐसा इन्वार्मेंट इसने बना दिया है जिसके नीचे में अपनी कटिंग्स लगाता हूँ और ये कटिंग्स में चूंके मॉइस्चर की जुरत होती है तो ये मॉइस्चर और ठंड़क को प्रोवाइड करता है और सन जो है सूरज की रोशनी को रोक कर रखता है और एक अंदर थंडग बनाकर रखता है, तो मेरी कटिंग्स बहुत असानी से ग्रो होती है, चाए हो हाड़ी प्लांट्स ही, क्यों मैं ग्रो ना कर रहा हूं? फ्रेंट्स अब मैं आपको इसका प्रॉपोगेट करने का तरीका सिकाता हूँ कटिंग से भी बहुत असानी से ग्रो करता है लेकिन आज हम जिस तरीके की बात करेंगे उसमें 100% सक्सेस होगी इस तरीके को पोर्ट लेरिंग या ग्राउंड लेरिंग कहते हैं पोर्ट में लगाएंगे तो पोर्ट लेरिंग ग्राउंड में लगाएंगे तो ग्राउंड लेरिंग तो इसे दाब भी कहते हैं चूंके मदर प्लांट की एक तैनी को हम पोर्ट की सॉइल में दबा देंगे जहां से दबाना होगा वहां से लीव्स को रिमूफ करेंगे लेकिन नोट्स डेमिज ना हो एक आप छोता लकडी का वाई शेप टुकडा लेंगे सुक्य हुई लकडी का एक पिन मी ले सकते हैं हैर पिन और फिर इसे ज्यादा नहीं दबाएंगे क्योंकि ये बड़ी सॉफ्ट होती है तूटना जाए इसलिए इस लकडी के वाई शेप को इस तरह से प्रेस करेंगे और दबा देंगे और फिर इसके उपर मटी रखकर हलका सा इसे प्रेस करेंगे तो अब ये प्लांट मदर प्लांट के साथ जुड़ा हुआ है ये प्लांट खुराक वहां से लेगा ये मदर प्लांट का हिसा है जब रूट्स आएंगे तो यहां से कट करेंगे तो ये आपका न्यू प्लांट बन जाएगा ये इसकी एक टैनी थी जो मैंने ग्राउंड में दबा दी थी और अब इसने रूट्स लिए हैं ये टैनी आगे बहुत बढ़ गई और दू जगह से जहां पे दो नोट्स थी दो डिफरेंट जगहों पे दो नोट जगह से इसकी रूटिंग हुई है एक को भी जमीन में रहने दे रहा हूँ और दूसरे इससे को मैंने कट किया है कट करके अब इसकी रूट को हलका सा खेंचेंगे और ये देख रही हैं कि देखें कितनी लंबी और इसकी हेल्दी रूट डिवेल्प हो गई है तो ये बिलकुल अब एक मिचूर जो आपका प्लांट बन चुका है इस प्लांट को आप जहां तक इस तैनी को लेना चाहें वहां तक कट कर दें ज्यादा इस तैनी को बड़ा ना लें जब ये अच्छी तरह आपनी ग्रोथ में आएगा तो खुद इसके लंबाई बढ़ेगी मैंने इसे स्वाइल में लगाया है और इसकी रूट को इस तरह से मटी में दबा दिया है आप वाटरिंग कर देंगे इस तरह से आप साल बर कटिंग्स लगा सकते हैं नर्सरी में भी बहुत कम कीमत में प्लांट मिल जाता है क्योंकि इसली ग्रोइंग प्लांट है फ्रेंड्स अगर हमारी वीडियो से आपका शोक बढ़ता है और आपका शोक बढ़ा है तो हमें कमेंट जरूर कीजिए ताकि हमें करीजो और हमें लगे कि हमारी मेनत सफ़ा लोई अपना ख्याल रखेगा